आज का वीडियो शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट। बहुत सारे लोगों से मुझे ये पता चल रहा है कि वो कहते हैं कि उन्हें सारे मेरे वीडियोस का नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है। तो अगर ऐसा है तो आपको तीन स्टेप्स करने हैं। पहला, आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, फिर आपको बेल आइकन को दबाना है और उसके बाद आपको ऑल नोटिफिकेशंस को सिलेक्ट करना है ताकि जब भी कोई मैं वीडियो डालूं और ये सीरीज़ का कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। इसके अलावा अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है, अगर आप कुछ नया सीख रहे हैं, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस सीरीज़ को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और हाँ, आज के वीडियो के एंड में आपके लिए एक ज़रूरी एक्सरसाइज भी है जिससे आप खुद अंडर वैल्यूड शेयर्स ढूंढ पाएंगे और I am sure ये आपके लिए बहुत सेटिस्फैक्ट्री होगा। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि एंड में एक इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज है आप सभी के लिए। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो को लेके मैं बहुत एक्साइटेड हूं क्योंकि ये एक बहुत सिंपल और छोटा सा तरीका है जिससे आप महंगे शेयर्स, सारे तो नहीं लेकिन बहुत सारे ऐसे शेयर्स हैं जिनको चूंकि देखने पे महंगे लगते हैं, लेकिन एक सिंपल तरीके से आप उन्हें कई बार 50, 60, 40% के डिस्काउंट्स में खरीद सकेंगे। बहुत सारी अच्छी कंपनियों में ये ऑप्शन है। तो इस कारण इस वीडियो को बनाने में मैं बहुत एक्साइटेड था और जैसा कि हमने वैल्यूएशन को डिस्कस करना शुरू कर दिया है, तो आज भी जो मैं बता रहा हूँ वो एक बहुत सिंपल, सबसे आसान तरीकों में से एक है किसी भी कंपनी को वैल्यू करना। लेकिन आप कोई जादू की या कोई एकदम out of the world trick की उम्मीद मत करिएगा। जो मैं तरीका बताने जा रहा हूँ बहुत वैलिड तरीका है, उससे आप बहुत सारी अच्छी कंपनीज खरीद सकते हैं बहुत ज़्यादा डिस्काउंट में, लेकिन हर कंपनी को नहीं खरीद सकते। आप में से कुछ लोग इस तरीके को जानते होंगे क्योंकि मैंने एक बार अपने लाइव वीडियो में भी इसके बारे में डिस्कस किया है, लेकिन अब मैं चाहता हूं कि लाइव मैं आपको फिनोलॉजी टिकर में दिखाऊं कि कैसे अंडर वैल्यूड शेयर्स आप पहचान सकते हैं इस तरीके के जरिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कंपनी लेते हैं गोदरेज इंडस्ट्रीज। अब गोदरेज इंडस्ट्रीज जैसा कि आप देख सकते हैं केमिकल्स के बिजनेस में है, तरह-तरह के केमिकल्स बनाती है ये कंपनी। वहीं एक और गोदरेज ग्रुप की कंपनी है जिसका नाम है गोदरेज कंज्यूमर। अब इसके बारे में आप जानते होंगे कि ये गोदरेज नंबर वन, सिंथॉल, हिट, इस तरह के कई सारे प्रोडक्ट्स बनाती है। आजकल इसका सैनिटाइजर भी काफ़ी चल रहा है गोदरेज प्रोडक्ट के नाम से। कार में आपने परफ्यूम्स देखे होंगे गोदरेज एयर। तो इस तरह के काफ़ी जो घर घर में प्रोडक्ट्स यूज़ होते हैं वो ये कंपनी बनाती है। अब हमने ये पहले डिस्कस किया हुआ है कि एंटरप्राइज वैल्यू यानी आपको कितने पैसे देने पड़ रहे हैं उस कंपनी को पूरा खरीदने में, डेट और कैश को एडजस्ट करके एक्चुअल में आपको कितने पैसे देने पड़ रहे हैं। अगर आपने ये सीरीज शुरू से नहीं देखी है तो हो सकता है आपको एंटरप्राइज वैल्यू का कंसेप्ट समझ में ना आए। तो यहाँ अब मैंने प्लेलिस्ट डाल दी है, इस प्लेलिस्ट को आप ऊपर कार्ड पे या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं और स्टार्टिंग से इस सीरीज को देखिए ताकि आपको सारे वीडियोस समझ में आए और आज जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ वो भी बेटर समझ में आए।
तो जैसा मैं कह रहा था कि एंटरप्राइज वैल्यू इस कंपनी की सिक्सटी थाउजेंड है, यानी ये कंपनी अगर आपको पूरी खरीदनी है तो आपको ये सिक्सटी थाउजेंड की मिलेगी। अब आपको एक इंटरेस्टिंग चीज दिखाता हूं। फिर से चलते हैं गोदरेज इंडस्ट्रीज की पेज की तरफ और यहां नीचे में आपको इसकी एनुअल रिपोर्ट मिल जाएगी। तो मैंने एनुअल रिपोर्ट खोली हुई है, इसके पेज नंबर 34 में आपको ये इंफॉर्मेशन मिलेगी और आपको पता चलेगा कि गोदरेज इंडस्ट्रीज जो है वो खुद का बिजनेस करती है, जैसे chemicals, estate management, finance and investments. और दूसरा, इसकी कई सारी गोदरेज ग्रुप कंपनीज में शेयर होल्डिंग भी है। और जैसा आप देख सकते हैं लगभग 24% गोदरेज इंडस्ट्रीज की शेयर होल्डिंग है गोदरेज कंज्यूमर में। चलिए अब फिर से देखते हैं गोदरेज कंज्यूमर को। 100% कंपनी आपको 60,000 करोड़ में मिल रही है। अब गोदरेज इंडस्ट्रीज का इसमें 24% हिस्सेदारी है। मैंने इस 61,000 करोड़ को 24% से एडजस्ट किया तो लगभग ये 15,000 करोड़ के आसपास आएगा। अब आप देखिए, अगर आप पूरी गोदरेज इंडस्ट्रीज लेना चाहें तो आपको वो 15,000 करोड़ में मिल रही है। अब यहीं पे एक इंटरेस्टिंग चीज है, ये जो 15,000 करोड़ में आपको गोदरेज इंडस्ट्रीज मिल रही है, इस कंपनी ने गोदरेज कंज्यूमर में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है जिसकी आज की वैल्यू ही 15,000 करोड़ है। यानी ये 15,000 करोड़ से तो आपको गोदरेज कंज्यूमर में 24% हिस्सेदारी मिल रही है। ऐसे में आपको गोदरेज इंडस्ट्रीज का केमिकल बिजनेस लगभग फ्री में मिल गया। I hope आप समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। तो चलिए इसे एक सिंपल एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए आपने अपने दोस्त की एक कंपनी थी, उसे पैसों की जरूरत थी, तो वो अपनी कंपनी पचास हजार रुपए में बेच रहा था। आपने उस कंपनी को खरीद लिया पचास हजार रुपए में और आपको पता था कि इससे कुछ खास फायदा होना नहीं, लेकिन आपने मदद करने के इरादे से खरीद लिया। अब आपको पता चलता है कि इस कंपनी ने 30-40 साल पहले एमआरएफ का एक शेयर खरीदा था, तब कुछ 100-200 रुपए में, और आज उस एमआरएफ के एक शेयर का दाम सत्तर हजार रुपए है। तो अब क्या हुआ कि आपने जो कंपनी खरीदी पचास हजार रुपए में, उस कंपनी के पास इन्वेस्टमेंट है सत्तर हजार रुपए का। तो बेसिकली आपको कंपनी तो फ्री में मिली ही मिली, ऊपर से आपको बीस हजार रुपए एक्स्ट्रा मिल गए। तो इस तरह के मौके शेयर बाजार में भी बहुत मिलते हैं। चलिए इसे और समझते हैं और इसके लिए गोदरेज इंडस्ट्रीज की जो एनुअल रिपोर्ट मैंने खोली हुई है उसे जरा और देखते हैं। अभी तो हमने देखा कि गोदरेज इंडस्ट्रीज जो है उसका एंटरप्राइज वैल्यू पंद्रह हजार करोड़ है और पंद्रह हजार करोड़ की वैल्यू के इसके पास शेयर्स हैं गोदरेज कंज्यूमर में। 61,000 करोड़ की कंपनी है और इसका 24% हिस्सा जो कि लगभग पंद्रह हजार करोड़ के आसपास है वो गोदरेज इंडस्ट्रीज के पास है। तो ये पंद्रह हजार करोड़ रुपए तो गोदरेज कंज्यूमर में इन्वेस्टमेंट से वसूल हो गए। और देखते हैं कि गोदरेज इंडस्ट्रीज के पास क्या है।
अब गोदरेज इंडस्ट्रीज के पास लगभग 53 percent share holding Godrej properties में भी है। तो अब हम गोदरेज इंडस्ट्रीज की एंटरप्राइज वैल्यू देखते हैं। ये है लगभग बीस हज़ार करोड़ और इसमें 53 percent share holding Godrej industries के पास है, यानी हम 50 परसेंट भी मान लें तो लगभग दस हज़ार करोड़ रुपए। तो अब दस हज़ार करोड़ रुपए की वैल्यू के शेयर्स गोदरेज प्रॉपर्टीज में हैं गोदरेज इंडस्ट्रीज के पास, और पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए के शेयर्स गोदरेज कंज्यूमर वाले हैं इंडस्ट्रीज के पास। हमने देख लिया कि पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए की मार्केट वैल्यू के शेयर्स गोदरेज इंडस्ट्रीज के पास हैं, पच्चीस हज़ार करोड़, और ये पच्चीस हज़ार करोड़ के इन्वेस्टमेंट्स आपको पंद्रह हज़ार करोड़ में मिल रहे हैं। अब और देखते हैं कि इनके पास क्या है। गोदरेज एग्रोवेट में भी लगभग सिक्सटी परसेंट स्टेक है। तो अब देखते हैं कि एग्रोवेट की मार्केट कैप कितना है। ये है लगभग साढ़े सात हज़ार करोड़ रुपए, यानी अगर हम इसका सिक्सटी परसेंट लें तो चार हज़ार करोड़ के आसपास आएगा। तो दस हज़ार गोदरेज प्रॉपर्टीज, पंद्रह हज़ार कंज्यूमर और चार हज़ार एग्रोवेट, ये सब मिला के उनतीस हज़ार करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट्स हैं गोदरेज इंडस्ट्रीज के पास। और ये उनतीस हज़ार करोड़, लगभग उनतीस तीस हज़ार करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट्स आपको मिल रहे हैं पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए में। यानी आपको ये सारी कंपनियों में स्टेक 50 परसेंट डिस्काउंट में मिल रहा है। जिस गोदरेज प्रॉपर्टीज का मार्केट में दाम 672 है, आप अज्यूम कर सकते हैं कि आपको साढ़े तीन सौ के आसपास मिल रहा है। गोदरेज कंज्यूमर्स का शेयर आप अज्यूम कर सकते हैं एक तरह से कि आपको तीन सौ रुपये में मिल रहा है, जिसका दाम 600 के आसपास है। उसी तरह एग्रोवेट का शेयर आपको अज्यूम कर सकते हैं कि 200 के आसपास पे मिल रहा है। और एक बात का ध्यान रखिए कि अभी हमने दो चीज़ें काउंट नहीं की है। हमने अभी काउंट नहीं किया है कि नेचर्स बास्केट, जो गोदरेज इंडस्ट्रीज का जो 100 परसेंट बिजनेस है, उसकी वैल्यू तो हमने अभी ली ही नहीं है, वो भी कुछ सौ करोड़ रुपए होगी। और गोदरेज इंडस्ट्रीज का जो खुद का केमिकल बिजनेस है, हमने वो भी अभी काउंट नहीं किया है, कुछ हज़ार करोड़ रुपए वैल्यू तो उसकी भी होगी। यानी एक तरीके से आपको 50 परसेंट से ज़्यादा का होल्डिंग कंपनी डिस्काउंट मिल रहा है अगर आप गोदरेज इंडस्ट्रीज के जरिए गोदरेज कंज्यूमर, गोदरेज एग्रोवेट या गोदरेज प्रॉपर्टीज खरीदते हैं। तो इस डिस्काउंट को हम कहते हैं होल्डिंग कंपनी डिस्काउंट। अब मैं आपको बताता हूं कि ये होल्डिंग और सब्सिडरी कंपनी या एसोसिएट कंपनी क्या होती है। होल्डिंग कंपनी, जैसा कि नाम से क्लियर है, ये वो कंपनी है जो दूसरी कंपनीज में शेयर्स को होल्ड करती है या उनमें इन्वेस्ट करती है या उनको ओन करती है। तो जो कंपनी दूसरी कंपनियों में इन्वेस्टमेंट्स करती है, ज़्यादातर उसका काम वही है, उसे कहते हैं होल्डिंग कंपनी। अब गोदरेज इंडस्ट्रीज क्या एक होल्डिंग कंपनी है? देखिए, पूरी तरीके से होल्डिंग कंपनी तो नहीं है, क्योंकि गोदरेज का खुद का भी केमिकल्स का भी अच्छा खासा काम है, लेकिन ये बिल्कुल है कि गोदरेज की जो टोटल वैल्यू है उसमें से जो एंटरप्राइज वैल्यू है, ये जो पंद्रह हज़ार करोड़ की एंटरप्राइज वैल्यू दिख रही है, इसका ज़्यादातर हिस्सा डेफिनेटली इसके इन्वेस्टमेंट्स से आ रहा है। मेजर प्रपोर्शन इसके वैल्यूएशन का इसके इन्वेस्टमेंट्स से है और इसीलिए गोदरेज इंडस्ट्रीज को हमने एसेट बेस्ड वैल्यूएशन किया है। जो वैल्यूएशन मैंने आपको करके अभी बताया उसे कहते हैं सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन, यानी कि आप किसी कंपनी के सारे इन्वेस्टमेंट्स की इंडिविजुअल वैल्यू देखते हैं। आप देखते हैं कि इस कंपनी का गोदरेज कंज्यूमर में जो इन्वेस्टमेंट है उसकी वैल्यू क्या है, प्रॉपर्टीज में जो इन्वेस्टमेंट है उसकी वैल्यू क्या है। तो आप इस कंपनी के जो इन्वेस्टमेंट के पार्ट्स हैं अलग-अलग, उसका सम करते हैं या उसको जोड़ते हैं और फिर देखते हैं कि आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल रहा है कि नहीं। तो इसे कहते हैं सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन। और जो कंपनी दूसरी कंपनियों में शेयर्स होल्ड करती है या इन्वेस्टमेंट करती है, जिसका मेजर काम यही है, उसे होल्डिंग कंपनी कहते हैं। इसी तरह सब्सिडरी कंपनी वो है जिसमें ज़्यादातर शेयर होल्डिंग कोई और कंपनी ओन करती है, 50% से ज़्यादा। जैसे इस केस में देखते हैं कि गोदरेज इंडस्ट्रीज के पास 50% से ज़्यादा शेयर होल्डिंग है गोदरेज प्रॉपर्टीज में, 50% से ज़्यादा है गोदरेज एग्रोवेट में। तो गोदरेज एग्रोवेट और गोदरेज प्रॉपर्टीज को गोदरेज इंडस्ट्रीज की सब्सिडरी मान लिया जाएगा। वहीं अगर 50% से कम है लेकिन फिर भी अच्छी खासी होल्डिंग है, मान लीजिए कि 20% से ज़्यादा की होल्डिंग है लेकिन 50% से कम की है, जैसा कि गोदरेज कंज्यूमर में है, तो गोदरेज कंज्यूमर को हम कहेंगे कि ये गोदरेज इंडस्ट्रीज की एसोसिएट कंपनी है। और Godrej consumer, Godrej properties, Godrej Agrovet, ये तीनों एक दूसरे की सिस्टर कंपनी है क्योंकि इनके ओनर एक सेम कंपनी है। तो ये तीनों कंपनियां गोदरेज इंडस्ट्रीज की सब्सिडरी या एसोसिएट हैं, इसलिए इन तीनों को सिस्टर कंपनीज कहा जाएगा। तो उम्मीद करता हूं अब आपको holding company, subsidiary company, associate company और सिस्टर कंपनी के कंसेप्ट्स क्लियर हुए होंगे। और अब इससे पहले कि हम वो इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज की तरफ बढ़े जिससे डेफिनेटली आपको प्रैक्टिकली सीखने को मिलेगा, दो इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स जो मैं चाहता हूं कि आप याद रखें इस तरह से कंपनीज को वैल्यू करने से पहले। पहला ये कि जब भी आप किसी होल्डिंग कंपनी को वैल्यू कर रहे हैं उसकी सब्सिडरीज के मुकाबले, तो सिर्फ ये देख के इन्वेस्ट नहीं कर लेना है या उस शेयर को पसंद नहीं कर लेना है कि सौ रुपये में आपको होल्डिंग कंपनी मिल रही है और उसकी इन्वेस्टमेंट्स की वैल्यू दो सौ रुपये दिख रही है आज मार्केट वैल्यू, तो फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट है। आपको ये भी देखना है कि जो सब्सिडरी या एसोसिएट कंपनीज की आप वैल्यू जोड़ रहे हैं, क्या वो कंपनीज अच्छी हैं। जैसे गोदरेज इंडस्ट्रीज का इन्वेस्टमेंट है गोदरेज कंज्यूमर में, गोदरेज एग्रोवेट में, गोदरेज प्रॉपर्टीज में, तो ये companies genuinely fundamentally strong companies हैं। अगर आप इनका भी आप बेसिक रेशियो एनालिसिस करेंगे, कम से कम ये मिनिमम सारे कंपनी एसेंशियल्स देखेंगे, तो आप समझेंगे कि सारे रेशियोज इनके अच्छे हैं या ठीक ठाक हैं। बुरी कंपनी नहीं है, डूबने वाली कंपनी नहीं है। पिछले वीडियोस में जो मैंने आपको पॉइंटर्स देखने को बताया था, एटलीस्ट बेयर मिनिमम पॉइंटर्स, उन्हें ज़रूर देखिए, क्योंकि हो सकता है आज कोई ऐसी फ्रॉड कंपनी है या बैंकरप्ट होने वाली कंपनी है जो ज़बरदस्ती जिसका प्राइस बढ़ा हुआ है। तो ऐसे में अगर आप उसकी होल्डिंग कंपनी को देखेंगे तो आपको लगेगा होल्डिंग कंपनी सस्ते में मिल रही है, इसकी जो सब्सिडरी है उसका तो प्राइस बहुत हाई है। तो एक चेक जो आपको लगाना है वो ये कि सब्सिडरी कंपनीज की हालत ठीक ठाक है कि नहीं, वो लेने लायक है कि नहीं, क्योंकि अगर कंपनी ही अच्छी नहीं है तो आप उसको 50% डिस्काउंट में लेके भी क्या करेंगे, क्योंकि बुरी कंपनी की वैल्यू तो ज़ीरो होती है। तो सबसे पहले देखना है कि सब्सिडरी कंपनीज फंडामेंटली स्ट्रांग हैं कि नहीं, ये पहली चीज़। दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि Holding Companies अक्सर डिस्काउंट पे चलती हैं, यानी 25-30%, 35% तक का डिस्काउंट भी नॉर्मल है। यानी अगर एक होल्डिंग कंपनी के पास दो सौ रुपये के इन्वेस्टमेंट्स हैं तो आप ये मान लीजिए कि वो डेढ़ सौ रुपये के आसपास में वो होल्डिंग कंपनी तो रहनी ही चाहिए। ऐसा नहीं है कि 200 के इन्वेस्टमेंट से तो वो होल्डिंग कंपनी 200 में रहे। जैसे गोदरेज इंडस्ट्रीज के केस में हमने देखा कि टोटल इन्वेस्टमेंट्स का इसका मार्केट प्राइस आज के इसके इन्वेस्टमेंट्स के हिसाब से है उनतीस तीस हजार करोड़ रुपए। तो ऐसे में ऐसा नहीं है कि ये एंटरप्राइज वैल्यू कभी भी तीस हजार करोड़ रुपए होगी, ये कभी नहीं होगी। ये फेयरली वैल्यूड होती अगर एंटरप्राइज वैल्यू आप समझ लीजिए बाईस हजार से पच्चीस हजार करोड़ के बीच होता। 25-30% का डिस्काउंट तो रहता ही है। अब हम जानते हैं कि 25-30% का डिस्काउंट क्यों रहता है। पहला कारण कि ये कंपनी जो भी अपने इन्वेस्टमेंट से कमा रही है उस पर इस कंपनी को टैक्स देना रहेगा। अगर ये कुछ शेयर्स बेच के कैपिटल गेन कमाती है तो इस कंपनी को टैक्स देना रहेगा। तो टैक्स बर्डन इस कंपनी पे, इन्वेस्टमेंट कंपनी पे एडिशनल आ जाता है। जो कंपनियां गोदरेज कंज्यूमर प्रॉपर्टीज जो भी बिजनेस कर रही हैं उस पर तो वो टैक्स दे ही रही हैं, लेकिन जब भी पैसा इसे ट्रांसफर होगा तो या तो डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स लगेगा जो कंपनी काट के इसे देगी, या अगर ये कंपनी शेयर्स बेचेगी तो कैपिटल गेन टैक्स लगेगा। तो कुछ टैक्स इसको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, उस कारण इसकी वैल्यू थोड़ी कम हो जाती है। दूसरा कारण, अब ये खुद एक कंपनी है तो इसको साल की कंपनी के जो कंप्लायंस रिलेटेड, जो एनुअल फाइलिंग, एनुअल जो लॉज रहते हैं, अब ये लिस्टेड है तो स्टॉक एक्सचेंज से रिलेटेड जो फीस है इस कंपनी को वो सारी फीस भी देनी है। तो इस कंपनी के खर्चे, जो इसका बोर्ड है, इसका मैनेजमेंट है, ये जो एनुअल मीटिंग्स करते हैं, इनफैक्ट एक गोदरेज इंडस्ट्रीज की एनुअल मीट मैंने भी अटेंड की है जब मैं एन I S M में पढ़ता था। सो काफ़ी इंटरेस्टिंग था जब मुझे आदि गोदरेज से मिलने का मौका मिला था। एज अ स्टूडेंट मैं आदि गोदरेज से मिला, उनसे एजीएम में मैंने एक सवाल भी पूछा था, ध्यान नहीं है मुझे कौन सा। ये मेरे लिए हमेशा बहुत सौभाग्य की बात रहेगी कि मैं गोदरेज इंडस्ट्रीज़ या एजीएम में जाके आदि गोदरेज सर से मिल सका था और उनसे सवाल भी पूछ सका था। एनीवेज, एक रीज़न और भी है, वो ये कि क्योंकि गोदरेज इंडस्ट्रीज़ जैसी कंपनी अपने ही ग्रुप की कंपनीज में इन्वेस्ट करती है, तो ऐसा नहीं है कि जैसे ही प्राइस बढ़ेगा तो ये बेच के निकल जाएगी और सारा पैसा लॉक इन कर लेगी, सारा प्रॉफिट लॉक इन कर लेगी। गोदरेज इंडस्ट्रीज की एक तरह से मजबूरी भी है कि शेयर का दाम कितना भी ऊपर नीचे जाए, ये उन कंपनीज के शेयर्स को बेचे ना, नहीं तो गोदरेज ग्रुप अपनी ही कंपनीज में से शेयर होल्डिंग खो बैठेगा। तो ऐसे में हमें यह भी पता है कि भले ही मार्केट कैप कुछ भी हो, मार्केट वैल्यू कुछ भी हो इसकी सब्सिडरी कंपनीज के स्टॉक्स का, कौन सा गोदरेज बेच के उस प्रॉफिट को बुक कर सकता है, नहीं कर सकता है। तो ये भी एक प्रॉब्लम है जिसके कारण liquidity discount in holding companies को मिलता है। तो ऐसे बहुत सारे कारण हैं जिसके कारण discount पे रहती हैं अपने इन्वेस्टमेंट से होल्डिंग कंपनियां। लेकिन आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। पहला कि जब भी ये discount 50% के आसपास है या उससे ज़्यादा है तो ये बहुत अच्छा है। और दूसरा, आप कभी भी, जैसे इस केस में मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा था, इसलिए मैंने गोदरेज इंडस्ट्रीज के स्टैंड अलोन बिजनेस को वैल्यू ही नहीं किया है। तो कई सारी ऐसी होल्डिंग कंपनियां हैं जो खुद का भी कुछ ना कुछ बिजनेस करती हैं, तो आपको उसको भी देखना है कि कितना वैल्यू उससे मिल रही हो। हो सकता है उससे भी अच्छी खासी वैल्यू मिल रही हो। और तीसरा कि जो इन्वेस्टी कंपनीज हैं, जिन कंपनी में इन्वेस्टमेंट हुआ है, वो फंडामेंटली अच्छी है कि नहीं। ये तीन चीज़ें आपको देखनी है। Discount अच्छा हो, खुद का भी स्टैंड अलोन बिजनेस अगर है तो बहुत अच्छी बात है, और तीसरा कि फंडामेंटली साउंड इन्वेस्टी कंपनीज हो। ये तीन फैक्टर्स अगर हैं तो डेफिनेटली आपको एक बहुत अच्छी कंपनी बहुत अच्छे discount पे मिल गई है। और अब बारी है आज के होमवर्क या फिर उस एक्सरसाइज की जो मैंने आपको बताया था। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ Holding Companies की लिस्ट मैंने दी है, सारी नहीं लेकिन कुछ Holding Companies की लिस्ट मैंने आपको दी है। उन Holding Companies में से आप किसी को भी चुनिए जो भी आपका मन हो, और फिर जिस तरीके से इस वीडियो में मैंने वैल्यूएशन किया है, कुछ ऐसी कंपनीज आइडेंटिफाई करिए जो 50% से ज़्यादा discount पे अवेलेबल है और साथ ही साथ जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग भी है। और अगर आप मुझसे बातें करना चाहते हैं, मुझसे और जुड़ना चाहते हैं, तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम, सारे सोशल मीडिया पे, जिसकी आईडी अब आपके स्क्रीन पर है। मैं लाता रहूँगा ऐसे और बहुत सारे वीडियोस। तब तक के लिए this is pranjal kamra signing off, bye bye.